नमस्ते भाइयों, स्वागत है आप सब लोगों का एक और नए वीडियो में। आज हम लोग बात करने वाले हैं फिर से होम वर्कआउट के ऊपर। आज का वीडियो होने वाला है बाइसेप और ट्राइसेप के ऊपर। आप लोग अपने घर में रह कर के भी आपके बाइसेप और ट्राइसेप को ट्रेन कर सकते हो और मसल बिल्डिंग भी कर सकते हो। सो प्लीज़ इस वीडियो को इन तक ज़रूर देखना। मैंने बहुत सारा एक्सरसाइज आप लोगों के साथ शेयर किया है, सो आप लोग प्लीज़ इसे फॉलो करना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ उस सब्सक्राइब का बटन को दबा देना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे बहुत सारे वीडियो लाने वाला हूँ और मैं नहीं चाहता कि आप लोग वो मिस करो। सो प्लीज़ इस वीडियो को इन तक देखना। आई होप कि आप लोगों को कुछ नया सीखने को मिलेगा।
पहला एक्सरसाइज होने वाला है आपके ट्राइसेप के लिए डायमंड पुशअप। आप लोगों को पूरा नीचे तक जाना होगा एंड ऊपर आने के बाद स्ट्रेच करना होगा ताकि आपके ट्राइसेप के ऊपर प्रेशर पड़े। ये आप लोगों को तीन से चार सेट करना होगा और हर एक सेट का रेफरेंस होने वाला है पंद्रह से बीस। ये होने वाला है आपके ट्राइसेप के लिए सेकेंड एक्सरसाइज। इसमें भी आप लोगों को नीचे तक जाना होगा और ऊपर आने के बाद स्ट्रेच करना होगा। आप लोग चाहे तो कोई और सरफेस पे भी इसे ट्राई कर सकते। आप लोग तीन से चार सेट लगाएंगे और हर एक सेट का रेफरेंस होने वाला है पंद्रह से बीस। ये होने वाला है आपके ट्राइसेप का थर्ड एक्सरसाइज। इसमें अगर आपके पास रेजिस्टेंट बैंड है तो आप रेजिस्टेंट बैंड से ये परफॉर्म कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास कोई रेजिस्टेंस बैंड नहीं है तो आप कोई वेट के साथ भी इसे परफॉर्म कर सकते हो। इसका भी आप लोगों को तीन से चार सेट करना होगा और रेफरेंस होने वाला है पंद्रह से बीस। आपका पहला बाइसेप एक्सरसाइज होने वाला है सिंपल पुशअप, लेकिन इस टाइम आपका हाथ आपके बॉडी के नज़दीक रहेगा और आप लोगों को स्क्वीज़ करके नीचे तक जाना होगा और इससे आपके बाइसेप में एक बहुत बढ़िया कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है। सो प्लीज़ इस वर्कआउट को ट्राई करना। इसका भी आप लोगों को तीन से चार सेट करना होगा पंद्रह से बीस रेफरेंस के लिए। ये होने वाला है आपके बाइसेप का सेकेंड वर्कआउट। आपके घर में शायद दो ईंट होगा ही, सो आप लोग इसके साथ इस एक्सरसाइज को परफॉर्म कर सकते हो। आप लोगों को तीन से चार सेट करना होगा और इसका रेफरेंस थोड़ा ज़्यादा होने वाला है बीस से पच्चीस। अगर आपके पास रेजिस्टेंस बैंड है तो आप इस एक्सरसाइज को रेजिस्टेंस बैंड के साथ भी परफॉर्म कर सकते हो। सब कुछ सेम होने वाला है, रेफरेंस और सेट सेट भी सेम होगा। ये होने वाला है आपके बाइसेप का लास्ट वर्कआउट हैमर कर्ल। आप लोग इसे कोई वेट के साथ भी परफॉर्म कर सकते हो। मैंने यहाँ पे दो ईंट लिया है। अगर आपके पास वेट है तो आप लोग वेट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें आप लोगों को फुल रेंज ऑफ मोशंस के साथ ऊपर जाना है एंड नीचे आना है। ऊपर जाने के टाइम आप लोगों को स्क्वीज़ करना होगा। इसका भी आप लोग तीन से चार सेट लगाओगे और रेफरेंस होने वाला है पंद्रह से बीस।
इस वीडियो से आप लोगों को कुछ तो हेल्प हुआ होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ जाके वो लाइक का बटन दबा दो और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मैं मिलूँगा आप लोगों को एक और नए वीडियो के साथ।